अरब बात करते हैं मंदसौर की जहां सौतेली मा का एक वीडियो सामने आया है जिसमें वो साथ साल के मासूम्स को जानवरों की तरह पीट रही है वो से चपल से लाद घूसों से हर तरीके से मार रही है बच्चे की बेरहमी से पिटाई का ये वीडियो पडोस में रहने वाले युवक ने बना कर वाइरल कर दिया जिसके बाद लोगों ने घर पहुँच कर उसे बचाया और पुलिस के हवाले कर दिया पूश्ताश में बच्ची ने बताया कि सोतेली मा उसे कप्रे धुलवाने चाड़ू पोशा करवाने और बरतन धुलवाने जैसे काम करती थी उसे खाना भी नहीं देती थी दो साल से बच्ची सोतेली मा की यातनाव को सहती आ रही थी वहीं बच्ची को बचाते हुए उसे अपना घर भेज दिया गया है बालकल्यार समीती ने पुलिस से दोशी मापर कारवाई के लिए कहा है समीती के अध्यक्ष संकर डोडिया ने बताया कि मामला मंदसौर के पिपलानिय मंदी के गुड़ भेली गाओ का है जहां रहने वाली साथ साल की मासूम से उसकी सौते लीमा संगीता बहुत जाला काम करवाती थी और उसे यादनाई भी देती थी डोडिया का कहना है कि परिवार ने बच्ची को गोद लिया है या फिर उसे खरीद कर लाए है अभी इस बात का पता किया जा रहा है मामले में पुलिस का कहना है कि उसके पुनरवास की विवस्था की जा रही है बच्ची को चाइड लाइन ने अपना घर भेज दिया है बच्ची काफी कमजोर है वही सौते लीमा के खिलाब कारवाई के लिए CWC ने लिखे तावेदन दिया है पुलिस के सामने मासूम बच्ची ने तोतली आवाज में यातना देने की जो बात बताई वो रोंगटे खड़े करने वाली है उसने बताया कि चाटा, लाद, डंडा सब चीजों से मा मारती है मुझे छट से भी लटका दिया था मा मुझे साफ सफाई करवाने के अलावा महिला का नाम संगीता है, प्रारंबिक परताल में सामने आया है कि महिला ने बच्ची को कहीं से गोद लिया है जिसके उम्र करीब 7 साल है, पुलिस के सामने महिला गडगराते हुए खुद को बेकसूर बताने रगी, महिला पर कारवाई के लिए कई ग्रामेर भी थाने महिला पिछले दो साल से बच्ची के साथ ऐसा ही बरताव कर रही है, जिसके बाद पिपलिया मंडे पुलिस ने मासम को चाइड लाइन के सुपूर्द कर दिया है, बेरो रिपोर्ट विराट 24 न्यूस हम इस बालिकाओ को शरक्षान उसके पुनलवास की सारी विवस्ता करेंगे, इसके देख रेक, इसके उचित देख बाल, इसके इलाज की सारी विवस्ता करेंगे, इसको अभी वर्तमान में अभी हमने अपना घर आईस्थाहिर उससे भीजा है, वहां इसकी अच्छी से दे आज भी करवाय जागा